हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल अंग्रेजी है EASY पर। आज हम लोग proverbs की सीरीज में ये चौथा पार्ट देखेंगे। इसमें मैं दस proverbs आपके साथ डिस्कस करूंगा। इससे पहले मैंने तीन पार्ट और proverbs से रिलेटेड अपलोड किया है अपने चैनल के प्लेलिस्ट के सेक्शन में, आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट है all that glitters is not gold. All that glitters is not gold means हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। तो इसका मतलब ये होता है कि जो भी चीज़ बाहर से बहुत चमकीली होती है या बहुत शाइन करती है <clears throat> तो ज़रूरी नहीं है कि वो उसका ट्रू नेचर हो या रियल में वो उसके ट्रू नेचर को दिखला रहा हो। एक और example कि बहुत सारे ऐसे व्यक्ति मिलेंगे जो बाहर से आपको काफ़ी बेहतर लगेंगे, लेकिन इंटरनली अंदर से वो होंगे नहीं वैसे। तो इसका यही मतलब है कि ऑल that glitters, glitters मतलब चमकता है, तो हर चमकती हुई चीज़ सोना नहीं होती। और हिंदी में इसका मतलब है हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। तो हमेशा बाहरी अपीयरेंस को देखकर किसी भी चीज़ का आप उसके ट्रू नेचर का अंदाज़ा कभी भी मत लगाइए, उसे इंटरनली जज कीजिए, उसके रियल क्वालिटी को जानने की कोशिश कीजिए। Then है nearer the church farther from heaven. Nearer the church का मतलब हुआ कि चर्च के नज़दीक, फार्दर का मतलब दूर, हेवन मतलब स्वर्ग होता है। मीन्स हिंदी में इसका मतलब है चिराग तले अंधेरा। इस कहावत को बोलते हैं चिराग तले अंधेरा। मतलब कि बहुत सारे केस में आपने देखा होगा कि जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा डिवोटेड होगा या बहुत ज़्यादा रिलीजियस होगा तो कभी-कभी आपको पता चलेगा कि वही गॉड से ज़्यादा दूर है या वो करप्ट प्रैक्टिसेज में इन्वॉल्व है इस तरीके से। तो अक्सर आप ये अपने समाज में या सोसाइटी में या कंट्री में बहुत सारे ऐसे मैटर आपने देखे होंगे कि जो जितना शो ऑफ करेगा कि वो काफ़ी रिलीजियस है, काफ़ी कल्चरल है, तो पता चलेगा कि वही ज़्यादा करप्ट प्रैक्टिसेज या गलत कामों को कर रहा है। तो nearer the church farther from heaven. Then है थर्ड नंबर पे a fox is not taken twice in the same snare. Fox को जनरली हम लोग चालाक जानवर के रूप में जानते हैं। ट्वाइस का मतलब होता है दोबारा और सेम स्नेयर, स्नेयर का मतलब फंदा या जाल। तो a fox is not taken twice in the same snare का मतलब हुआ अक्लमंद दोबारा एक ही जाल में नहीं फंसता। मीन्स जो भी व्यक्ति सेंसिबल होते हैं, तेज होते हैं, तो वो दोबारा सेम गलती को रिपीट नहीं करते हैं, बल्कि अपनी पुरानी गलती एक बार हो जाने के बाद उसको सुधारते हैं और फिर से वो गलती नहीं करने की कोशिश करते हैं। तो ये मतलब हुआ इसका। Then है फोर नंबर पे a stitch in time saves nine, means समय पर एक टका नौ का काम देता है। इसका मतलब ये है कि a stitch in time saves nine, means अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है वो शुरुआती स्टेज में है और उसी समय उस प्रॉब्लम को अगर हम सॉर्ट आउट कर लें तो वो प्रॉब्लम हमारे लिए बहुत बड़ी समस्या आगे जाकर नहीं बनेगी और हमारा बहुत ज़्यादा टाइम भी उसमें इन्वेस्ट नहीं होगा और ना ही हमारा फाइनेंसेस बहुत ज़्यादा उसमें लगेगा। तो कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी बीमारी हो, अगर हेल्थ रिलेटेड इशू हो तो उसको शुरुआत में ही उसका इलाज कीजिए या उस प्रॉब्लम को दूर करने की कोशिश कीजिए। A stitch in time saves nine. Then है फाइव नंबर पे a bad name is worse than bad deeds. तो बद अच्छा बदनाम बुरा, मीन्स इसका मतलब ये हुआ कि कभी-कभी क्या होता है कि <clears throat> बदनामी इतनी ज़्यादा हो जाती है जितनी जितना उसका कार्य बुरा नहीं होता है। या ऐसा भी होता है कि कार्य बुरा करने वाले से कभी-कभी वैसे लोग ज़्यादा बदनाम हो जाएंगे जिन्होंने हो सकता है वैसे कार्य को किया भी नहीं हो, लेकिन वो बदनाम हो गए और उसकी वजह से उन्हें काफ़ी दिक्कत होती है। तो इसीलिए है कि a bad name is worse than bad deeds. तो बुरा करने वाले को बहुत टाइम सोसाइटी इग्नोर कर देती है, लेकिन जिसकी बदनामी एक बार हुई उसको लोग बहुत समय तक एक तरीके से प्रताड़ित करेंगे, उसको परेशान करेंगे। तो ये सारी चीज़ें। Then है सिक्स नंबर पे एंगर इज ब्लाइंड, क्रोध में मनुष्य अंधा हो जाता है। तो इसका सिंपल सा मतलब है कि जब भी आप कोई कार्य को करते हैं और उस समय आप क्रोध में हैं या उत्तेजना में हैं तो वो कार्य जनरली आप बहुत अच्छे ढंग से नहीं करेंगे या वो कार्य आपका सही ढंग से नहीं होगा, सफल नहीं होगा। इसीलिए हमेशा हमें शांत चित्त मन से किसी भी कार्य को करना चाहिए। देन है सेवन नंबर पे better an empty house than a bad tenant. Empty house का मतलब खाली मकान, बैड टेनेंट का मतलब बुरा किराएदार। तो better an empty house than a bad tenant का मतलब हुआ कि बुरे किराएदार से मकान खाली रखना अच्छा है। मतलब कि अगर आपके पास मकान है तो उसमें किसी बुरे किराएदार या जो किराएदार आपको सही नहीं लग रहा है तो उसको मकान देना कभी भी सही निर्णय नहीं होगा। देन है इससे बेहतर है कि उसको आप खाली रखें। देन है एट नंबर पे bullies are generally coward, means शेखीबाज कायर होते हैं। क्वाड का मतलब कायर, जनरली का मतलब प्राय, बुलीज मतलब वैसे लोग जो कि डराते धमकाते रहते हैं या उग्र प्रवृत्ति के लोग या गलत लोग जो क्रूर टाइप का व्यवहार रखेंगे। तो वैसे लोग जनरली क्या होते हैं कि ये लोग जो बुलीज होते हैं वो उन्हीं लोगों को परेशान करेंगे जो उनसे थोड़े कमज़ोर होंगे, और इस वजह से कहा जाता है कि शेखीबाज कायर होते हैं, क्योंकि अगर वो सही में बुली हैं या बहुत ज़्यादा बलशाली हैं तो वो अपने से मजबूत या अपने समकक्ष के लोगों को देख लें परेशान करके।
तो बुलीज आर जनरली कवार्ड, शेखीबाज कायर होते हैं। देन नाइन नंबर पे है child is the father of man, बेटा बाप से बड़ा। इस proverb का मतलब ये होता है कि बचपन में हम जो सारी चीज़ें सीखते हैं या जो हमारा कैरेक्टर होता है, जो हमारा नेचर होता है, वही नेचर जनरली हमारे एडल्ट में या हमारे थ्रू आउट लाइफ में दिखाई देता है कहीं ना कहीं। तो इसीलिए बचपन का जो फेज होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और उसमें किसी भी बच्चे का डेवलपमेंट सही ढंग से होना चाहिए, क्योंकि वही सारे वैल्यूज उसके साथ आगे भी रहेंगे। देन है टेन नंबर पे by trying the Greeks got into Troy, means हिम्मत करे इंसान तो क्या नहीं हो सकता। By trying the Greeks got into Troy means हिम्मत करे इंसान तो क्या नहीं हो सकता। मीन्स कि किसी भी कार्य को ऐसा नहीं है कि कोई भी कार्य किया नहीं जा सकता है, ज़रूरत है उसे प्रॉपर ढंग से करने की, उसमें धैर्य रखने की, तो हर कार्य संभव है, इसका यही मतलब है। तो दोस्तों ये थे टेन Proverbs, कहावतें हिंदी में, काफ़ी इंपॉर्टेंट Proverbs हैं और इनको यूज करके आप अपने इंग्लिश लैंग्वेज को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव, ऑर्नामेंटल और काफ़ी ही ज़्यादा इंजॉयफुल बना सकते हैं। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही वीडियोज़ के लिए। धन्यवाद दोस्तों।